हेलो दोस्तों, मेरे चैनल sukh samridhi upay में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि मैं आज सुनाने जा रही हूँ कार्तिक महात्म सातवां अध्याय, और बाकी अध्याय मैंने अपने चैनल पर डाले हुए हैं, जरूर सुनिएगा। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बाद में आप भूल जाते हैं। और कार्तिक से जुड़ी हुई सारी video मेरे चैनल पे है, जरूर देखिएगा। तो बढ़ते हैं video की तरफ ही। बोल तुलसा मैया की जय, बोल कृष्ण कन्हैया लाल की जय। सातवां अध्याय। विभिन्न व्रतों का परिचय पाने के बाद राजा पृथु ने कहा, हे नारद जी, विभिन्न व्रतों का परिचय पाकर मुझे बहुत ही प्रसन्नता हुई। अब एक कृपा और करें और कार्तिक महीने की किसी एक प्रमुख व्रत के विषय में बताएं। हे राजन, लोकहित में तुमने यह बड़ा ही सुंदर प्रश्न किया है, सुनो, मैं विस्तार पूर्वक कहता हूँ। नारद जी ने कहा, कार्तिक मास में परम पवित्र और पापनाशक व्रत है तख्त व्रत। सौभाग्यशाली स्त्रियों को यह व्रत अवश्य करना चाहिए। हे राजन, व्रत करने का जो विधि विधान ब्रह्मा जी ने मुझे बताया वही मैं तुमसे कहता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। आश्विन मास की पूर्णिमा को प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में सैया छोड़ देनी चाहिए और नित्य कर्मों से निर्वृत हो स्नान करें। किसी नदी, सरोवर आदि पर स्नान करें तो और भी उत्तम है। यदि ऐसी व्यवस्था ना हो तो घर में ही स्नान करें। व्रत में भी एक दिन पहले सिर न धोएं। स्नान के उपरांत सुंदर वस्त्र आभूषण धारण करें और परमात्मा का स्मरण कर व्रत का संकल्प लें और इस प्रकार प्रार्थना करें कि हे जगतपति, आप मेरे समस्त कुल की रक्षा कीजिए। मेरे पति यदि स्त्री करे तो और प, मेरी पत्नी मतलब यदि पुरुष करे तो एवं बच्चों की रक्षा कीजिए। तत्पश्चात भगवान सूर्य को प्रणाम करें। दिन के समय भोजन नहीं करना चाहिए, ना ही जल ग्रहण करना चाहिए। पूरा दिन भजन पूजन में ही बिताना चाहिए। हे राजन, साय काल में चांदी के पात्र में दूध डालकर ब्रह्मा जी का पूजन करना चाहिए। ब्रह्मा जी की सोने, चांदी, तांबा और मिट्टी की मूर्ति बनानी चाहिए। उसे लाल वस्त्र पहनाएं और विधि पूर्वक पूजन भी करें। चांदी के पात्र में रखे दूध को सोने की मथानी से मथें और प्रार्थना करें कि हे ब्रह्मा जी, मेरे पति और पत्नी और संतान की रक्षा करें, उन्हें धन धान्य से युक्त और चिरंजीवी करें। नित्य प्रति पंचदेवों का पूजन करें। तत्पश्चात ब्राह्मणों को भोजन कराएं। परिवार के बुद्ध परिजनों को उत्तम स्वादिष्ट भोजन खिलाकर तृप्त करें। स्वयं संध्या होने पर तारों के दर्शन करके भोजन करें। आश्विन शुक्ल पक्ष की पूर्णमासी को किया गया यह व्रत ब्रह्मा जी का तख्त व्रत कहलाता है। यह व्रत सभी प्रकार के पापों को नष्ट करता है और मनोकामनाएं पूरी करता है। ज्ञानी जन इस व्रत के फलस्वरूप मुक्ति प्राप्त करते हैं।
ब्रह्मा जी के सन्मुख इस दिन कपूर प्रज्वलित करने से साधक को वृक्षदान और गोदान का बहुत ही फल मिलता है। जो साधक ब्रह्मा जी को केसर कस्तूरी सहित कपूर चढ़ाता है, उसकी सारी पीढ़ियां ब्रह्मलोक को प्राप्त होती हैं। जो श्रद्धालु महिला इस दिन वस्त्र दान करती हैं, यह वर्षों पर वर्षों तक बैकुंठ वास में निवास करती हैं। गहने दान करने से ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। कृष्ण भगवान की जय, बोल तुलसा माता की जय। अब सुन लेते हैं आठवां अध्याय, क्योंकि छोटा ही अध्याय था। बढ़ते हैं आठवें अध्याय की तरफ ही। हे राजन, नारद जी ने महाराजा पृथु की नक्त व्रत संबंधित जिज्ञासा शांत करके आगे कहा, अब मैं तुम्हें विधि विधान सहित कार्तिक मास के स्नान का महात्म बताता हूँ। श्रद्धायुक्त होकर सुनो। इस विषय पर जानने हेतु मैंने परम पिता महे ब्रह्मा जी से प्रार्थना की थी, तब उन्होंने जो कुछ बताया वही मैं तुम्हें कहता हूँ। ब्रह्मा जी ने कहा कि हे नारद, तुम सदा ही लोक हित के प्रश्न करते हो। यह प्रश्न लोक का हितार्थ तुमने किया है, जिसका उत्तर मैं विस्तार पूर्वक दूंगा। हे नारद, जो कथा मैंने तुमसे कहने जा रहा हूँ उसके स्वर्ण मात्र से ही पापों का नाश हो जाता है। एक समय नैमिषारण्य में सौनक ऋषियों से सूत जी ने कहा कि हे ऋषिगणों, सत्संग से मन पवित्र होता है और पाप दूर होते हैं, ज्ञानियों को मोक्ष मिलता है और संसारिक कामनाओं की पूर्ति होती है। जिस प्रकार गंगा जी के पापों को गंगा जी पापों को नष्ट कर देती हैं और चंद्रमा ताप को, कल वृक्ष दरिद्रता को नष्ट कर देता है, इसी प्रकार सत्संग मात्र एक क्षण मनुष्य की सभी पापों को धो डालता है, उसके सभी संताप मिट जाते हैं। हे पुत्र, सत्संग का एक क्षण भी दुर्लभ मोक्ष को देने वाला है। हे वत्स, कार्तिक मास मनुष्य को सत्संग का सर्वोत्तम अवसर प्रदान करता है। इस महीने में धर्मचारिणी महिलाएं एवं पुण्यात्मा पुरुष दो घड़ी रात्रि रहने पर ही सैया त्याग देते हैं और कुश, तिल, अक्षत, पुष्प तथा चंदन लेकर किसी सरोवर पर जाते हैं या किसी नदी या जलकुंड पर स्नान करते हैं। हे पुत्र, घर में स्नान से तालाब पर जाकर स्नान करने से दस गुना अधिक फल प्राप्त होता है। तालाब से दस गुना फल नदी प्रदान करती है और नदी से दस गुना फल संगम में स्नान करने से मिलता है, जिससे भी दस गुना अधिक फल किसी तीर्थ पर किए गए स्नान से भी मिलता है। स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु को अर्घ अर्पित कर इस प्रकार प्रार्थना करनी चाहिए कि हे कमल नाम, हे जल के वास करने वाले नारायण, आपको बारंबार नमस्कार है, आप मेरा अर्घ स्वीकार करें। हे जगदीश्वर, आपका निवास जल में है और जल ही इस चराचर जीवन चराचर जीवन है। हे देवेश, आपके पुनीत नाम का स्मरण कर मैंने कार्तिक स्नान किया है। हे दामोदर, आप मेरे अपराध क्षमा करो और मेरे घर को धन धान्य से पूर्ण करें। यहाँ तक कि कथा सुनकर नारद जी ने पूछा, हे पितामह, भगवान क्या सरोवर, नदी तथा संगम के जल में विराजते हैं? हे नारद, भगवान ने तो बैकुंठ में रहते हैं और न केवल योगियों के हृदय में निवास करते हैं। वे तो भक्त वत्सल हैं और सदा अपने भक्तों के बीच में ही रहते हैं। जहाँ भगवान नाम स्मरण, कीर्तन होता है, चिंतन होता है, शास्त्र वाचन होता है, भगवान वहीं विराजते हैं। तात्पर्य है कि पुत्र की भगवान तो सभी जगह समान रूप से रहते हैं। जो भक्त प्रेम से सारा सरावोर होकर तथा या दीन भाव से उनको पुकारता है, भगवान तत्काल ही वहां प्रकट हो जाते हैं। नारद, भगवान श्रद्धा से पूजन और स्मरण करने वालों से सदैव प्रसन्न होते हैं। वे तो भक्त की भावना देखते हैं, अहंकार रहित होकर जो उनकी शरण में जाता है वह कहीं भी और किसी भी समय उनकी कृपा पा लेता है। अब मैं तुम्हें स्नान की विधि बताता हूँ। कार्तिक स्नान के इच्छुक श्रद्धालुओं को नाभि तक जल में खड़े होकर अपने देह निर्मल करनी चाहिए। तत्पश्चात मन की शुद्धि के लिए विभिन्न मंत्रों द्वारा भगवान के गुणों का गायन करना चाहिए। जल में खड़े होकर भगवान विष्णु के निर्मित जल अर्पण करें और प्रार्थना करें कि हे प्रभु, हे दयालु, जब भी जब जब भी भक्तों ने आपको पुकारा है, आप उनके कारज सिद्ध करने वाले हैं और तब तब आप पधारते हो। हे जगदीश, मुझे भी कृतार्थ करें, मुझ पर भी कृपा करें। इसके बाद विधि पूर्वक अंजलि भरकर देवता, ऋषि और अपने पितरों को जल अर्पित करें। तत्पश्चात श्री राधा जी सहित भगवान श्री कृष्ण की आराधना करें। इसके पश्चात वेद विद्याओं में पारंगत शालीन ब्राह्मण का सम्मान करें। हे पुत्र, ऐसा ब्राह्मण जो ईश्वर भक्त, वेद विद, विनम्र और त्यागी है, त्यागी हो, उनके दाहिने पैर में सभी तीर्थ, मुख में वेद और अंगों में देवताओं का निवास होता है, इसलिए ब्राह्मण का सम्मान किया जाता है। हे पुत्र, इसके बाद श्री हरि प्रिय तुलसी का पूजन अवश्य करना चाहिए। तीर्थराज प्रयाग में संगम पर विधि विधान से स्नान करने का जो फल मिलता है, वही फल तुलसी का पूजन करने से प्राप्त होता है। काशी में भगवान विश्वनाथ का ध्यान धरकर प्राण छोड़ने वाले को जो फल प्राप्त होता है, वही फल कार्तिक मास में तुलसी पूजन से प्राप्त होता है। हे श्री सूत जी बोले कि हे ऋषिगणों, भगवती तुलसी की पूजा करते समय इस प्रकार प्रार्थना करें कि हे हरिप्रिय तुलसी, देवी देवताओं ने तुम्हें उत्पन्न किया और सभी मुनीश्वरों ने तुम्हारी वंदना की है, तुम्हें श्री शालिग्राम जी का साथ मिला है। हे पापों को नाश करने वाली, मुझे अपनी कृपा प्रदान करो।
हे मुनियों, स्नान पूजन आदि के बाद विष्णु भगवान की लीलाओं की पौराणिक कथाएं सुननी चाहिए। कथावाचक का आदर करना चाहिए। इस प्रकार कार्तिक स्नान और व्रत करने वाला पूजन वंदन करे। श्री ब्रह्मा जी बोले कि नारद, kartik maas में विधि विधान से स्नान पूजन करने वाले के सभी मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं। जो जन श्रद्धा युक्त होकर इस कथा को वाचन करता है, श्रवण करता है, उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। बोल विष्णु भगवान की जय, बोल शिव शंकर भगवान की जय, बोल राधे कृष्ण भगवान की जय, बोल तुलसा माता की जय। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आगे video मिलती रहे। और मेरे चैनल पर और भी video हैं कार्तिक की, जरूर देखिएगा। Thank you.